Good evening aspirants, welcome to Aspirant Dream Civil Services. How you all are doing and how's preparation going on? Hope so you all are be prepared for the super test series 8 for the paper 1. आज हम सुपर टेस्ट सीरीज 8 के क्वेश्चंस प्रैक्टिस करेंगे। ये क्वेश्चंस जो हैं एग्जाम पैटर्न के ऊपर बेस्ड हैं और सबसे ज़रूरी बात यह है ये हिंदी और इंग्लिश दोनों मीडियम के स्टूडेंट्स के लिए हैं। And this test series is prepared by our expert team. हमारी एक्सपर्ट टीम आपके लिए अच्छे से अच्छी क्वेश्चंस प्रोवाइड कर रही है, तो आपका भी यही रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि आप ज़्यादा से ज़्यादा इन क्वेश्चन को प्रैक्टिस कीजिए और हमारे चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा सपोर्ट कीजिए। वीडियो में जो है लाइक्स बहुत कम आ रहे हैं, तो हमारी टीम इतनी मेहनत कर रही है, इतना हम डिज़र्व करते हैं कि आप जो है एक लाइक, सब्सक्राइब और शेयर हमें ज़रूर कीजिए। तो आज की super test series paper 1 पे बेस्ड है। प्रीवियस जो थ्योरी क्लास है उसमें मैंने कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ बताई थी रिलेटेड विद टेस्ट सीरीज, तो जिन भी कैंडिडेट्स ने वो नहीं सुना उनके लिए मैं एक बार रिपीट कर देती हूँ ये बात। आज से जो टेस्ट सीरीज होगी वहाँ पर आपका टेस्ट खत्म होने के बाद आप मेन कमेंट सेक्शन में अपना स्कोर जो है ज़रूर बताएंगे सभी कि आपके कितने क्वेश्चंस करेक्ट हुए हैं। इसके दो फायदे हैं। पहला फ़ायदा ये है कि आपको पता चल जाएगा कि आपकी परफॉर्मेंस कैसी चल रही है। सेकंड बेनिफिट is that आपको पता चलेगा कि आपको कौन कौन से एरियाज पे वर्क करना है और इम्प्रूव करना है। मान लीजिए आपका प्रीवियस टेस्ट में 30 क्वेश्चन करेक्ट हुआ है 50 में से या 35 करेक्ट हुआ है, तो आप कोशिश कीजिएगा कि नेक्स्ट टेस्ट में आप उससे ज़्यादा ही क्वेश्चन को करेक्ट करें, उसको कम ना कीजिए। तो इसके लिए परफॉर्मेंस शीट और स्कोर कार्ड प्रोवाइड करना ज़रूरी है। तो जो भी सीरियस कैंडिडेट्स हैं इस एग्जाम को ईजिली क्रैक करना चाहते हैं वो सीरियस होकर इस टेस्ट को अटेम्प्ट कीजिए और कमेंट सेक्शन में अपना स्कोर ज़रूर मेंशन कीजिएगा, सो that हमारी टीम जो है आपके परफॉर्मेंस कार्ड और स्कोर कार्ड को प्रोवाइड कर सकती है। अदर इंपॉर्टेंट थिंग, इस एग्जाम से related public sanitary waste management officer exam से रिलेटेड जितने भी हमने थ्योरी क्लासेस प्रोवाइड की हैं और सुपर टेस्ट सीरीज प्रोवाइड की है पेपर 1 और पेपर 2 के लिए, उसके लिए एक प्लेलिस्ट हमने बना दी है। तो उसी प्लेलिस्ट में सारी वीडियोस एक जगह आपको प्रोवाइड कर दी गई है। डिस्क्रिप्शन बॉक्स, वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स होता है, वहां पर आप क्लिक कीजिएगा तो वहां पर वो प्लेलिस्ट आपको मिल जाएगी, उससे भी आप देख सकते हैं। और टेलीग्राम चैनल को जरूर ज्वाइन कर लीजिए, एस्पायरेंट ड्रीम सिविल सर्विसेज के नाम से है। आप टेलीग्राम ऐप को फ्री डाउनलोड कर सकते हैं और वहां पर एस्पायरेंट ड्रीम सिविल सर्विसेज के चैनल को सर्च करके ज्वाइन कर लीजिए, because वहां पर हम सारा इंपॉर्टेंट डाटा एग्जाम से रिलेटेड आपको प्रोवाइड करेंगे। पीडीएफ भी हमने जो है प्रीवियस क्लास से आपको प्रोवाइड कर दिया, तो वन बाय वन ऐसे सभी सुपर टेस्ट सीरीज के पीडीएफ आपको प्रोवाइड किए जाएंगे, तो आप वहां से डाउनलोड कर सकते हैं। तो टेलीग्राम ऐप को भी ज्वाइन करना बहुत ज़रूरी है, because कुछ चीज़ें हैं जो हम यहाँ पर नहीं प्रोवाइड करते हैं, वो सिर्फ टेलीग्राम चैनल पर ही प्रोवाइड करते हैं। All the best to all of you. Question को अच्छे से रीड करना है, उसके बाद अपना स्कोर और आंसर जो है कमेंट सेक्शन में देना है। कोशिश कीजिएगा लाइव टेस्ट में सिर्फ आंसर ही दें, अदर कोई कमेंट जो है लाइव टेस्ट में कोई नहीं करेगा। क्लास खत्म होने के बाद आप अपने जो भी सजेशंस या जो भी डाउट्स हैं वो मेन कमेंट सेक्शन में ही मेंशन कीजिएगा, सो that जो एस्पिरेंट टेस्ट दे रहे हैं उनको कोई भी डिस्टर्बेंस ना हो।
Let's start with question number 1 से शुरू करते हैं। Question number 1 is the Nobel Prize in Physiology और Medicine in 2021 was jointly awarded to David Julius and Ardem Patapoutian for their discoveries of which of the following. 2021 में फिजियोलॉजी या मेडिसिन में नोबेल पुरस्कार संयुक्त रूप से डेविड जूलियस और एडम को उनकी खोजों के लिए प्रदान किया गया है। Option A is receptors for temperature and touch, तापमान और स्पर्श के लिए receptors. B option is hepatitis C virus. C how cell sense and adapt to oxygen availability, कोशिकाएं ऑक्सीजन की उपलब्धता को कैसे समझती हैं और अनुकूल होती हैं। D option is for the discovery of cancer therapy by inhibition of negative immune regulation, नकारात्मक प्रतिरक्षा विनियमन के निषेध द्वारा कैंसर चिकित्सा की खोज के लिए। And E option is none of the above, more than one of the above. So try to give your answer. अपना आंसर दीजिए कमेंट सेक्शन में सभी। Answer is A option. तो 2021 में जो नोबेल प्राइज है वो फिजियोलॉजी और मेडिसिन में अवार्ड किया गया है। जो अमेरिकन साइंटिस्ट हैं ये अमेरिका से बिलोंग करते हैं, जिनका नाम है डेविड जूलियस और एडम पेटापोटोनियन को। और इन्होंने क्या किया था, इन्होंने डिस्कवरी की थी रिसेप्टर्स की टेम्परेचर और टच के लिए। तो ये जो दोनों हैं इन्होंने मिलके जो काम किया है वो मॉलिक्यूलर प्रोसेस के ऊपर बेस है, और जिसमें ये बताया गया था कि कैसे हीट जनरेट होती है या कोल्ड या टच इनिशिएट करते हैं, सिग्नलिंग देते हैं पाथवेज को इन आर नर्वस सिस्टम। तो ये, अ, अंडरस्टैंड करने में मदद करते हैं कि सेंसेशन कैसे होती है, प्रेशर या टेम्परेचर कैसे हम लोग फील करते हैं। तो ये इंपॉर्टेंट है, ये एग्जाम में पूछते हैं अवार्ड से रिलेटेड क्वेश्चन, इसको अच्छे से आप देख लीजिए और सारी एक्सप्लेनेशन को अच्छे से वीडियो से ही कवर करना है, because Pdf में सिर्फ क्वेश्चन आंसर ही आपको प्रोवाइड किया जाएगा फॉर रिवीजन ओनली। ये आपका स्टडी मटेरियल, मटेरियल रिवीजन के लिए है, एक्सप्लेनेशन के लिए, क्लास के लिए आपको वीडियोस को सुनना जरूरी है। Question number 2 is who has been awarded the Nobel Prize in Literature 2021 to the novelist for his uncompromising and compassionate penetration of the effects of colonialism and the fate of refugee in the gulf between culture and continents. उपन्यासकार को उपनिवेशवाद के प्रभावों और संस्कृतियों और महाद्वीपों के बीच की खाई में शरणार्थी के भाग्य की अडिग और करुणा में पैठ के लिए साहित्य में नोबेल पुरस्कार 2021 से किसे सम्मानित किया गया है? ऑप्शंस है A Louise Gluck, B Peter Handke, C Abdulrazak Gurnah, D Olga Tokarczuk and E none of the above, more than one of the above. So try to give your answer. सभी अपना आंसर दीजिए मेन कमेंट सेक्शन में।
Answer is C option, Abdulrazak Gurnah. तो जो लिटरेचर के लिए 2021 में नोबेल प्राइज अवार्ड किया गया है उनका नाम आपको याद रखना है, नॉवलिस्ट अब्दुल रजाक गुरना। ये कहाँ पर बॉर्न हुए थे? ज़ांज़ीबार, इंग्लैंड में। तो ये इंग्लैंड से बिलोंग करते हैं, ये भी ध्यान रखना है। और इन्होंने क्या वर्क किया था? Uncompromising and compassionate penetration effect होता है कॉलोनिज्म का, उससे रिलेटेड इनका वर्क है। या जो फेट है रिफ्यूजीज का in gulf between the culture and continents. तो ये काम भी आपको उनके लिए याद रखना है। Question number 3 is recently which country has said that it could host nuclear weapons if it faces the western threat? हाल ही में किस देश ने कहा है कि अगर वह पश्चिमी खतरे का सामना करता है तो वह परमाणु हथियारों की मेजबानी कर सकता है? ऑप्शंस हैं A Ukraine, B Belarus, C Australia, D Taiwan and E none of the above, more than one of the above. So try to give your answer. सभी अपना आंसर दीजिए कमेंट सेक्शन में। Answer is B option, Belarus. तो जो बेलारूस के लीडर हैं उनका नाम है अलेक्जेंडर लुकाशेंको और ये जो है होस्ट किया था इन्होंने न्यूक्लियर वेपन को अगर ये फेस करेंगे external threat from the west. Belarus की जो पोजीशन है, मैप के ऊपर जो लोकेशन है वो आपको याद रखनी है। बेलारूस रशिया का एक दोस्त कंट्री है और ये यूक्रेन के बॉर्डर के पास है।
Question number fourth is the World Sustainable Development Summit 2022 will be held in India. The theme of the summit this year is विश्व सतत विकास शिखर सम्मेलन 2022 भारत में आयोजित किया जाएगा। इस वर्ष शिखर सम्मेलन का विषय क्या है? Options are A towards a resilient planet ensuring a sustainable and equitable future, एक सतत और न्यायसंगत भविष्य सुनिश्चित करना। B option is together a resilient planet ensuring and sharing equitable future, सुनिश्चित करना और साझा करना न्यायसंगत भविष्य। C towards a resilient planet ensuring a sharing equitable features, एक साझा न्यायसंगत सुविधाओं को सुनिश्चित करना। D together a resilient planet ensuring a sustainable and equitable future, एक सतत और न्यायसंगत भविष्य सुनिश्चित करना। E option is none of the above, more than one of the above. So try to give your answer. सभी अपने आंसर कमेंट सेक्शन में दीजिए। Answer is A option. World Sustainable Development Summit 2022 India में होगी और इसकी थीम रहेगी towards a resilient planet ensuring a sustainable and equitable future.
Question number 50 is, which two organization released a report titled A Future for All, the Need for Human Wildlife Coexistence, which states that world's most iconic species are in threat due to conflict between humans and animals as one of the key reason. किस दो संगठन ने सभी के लिए भविष्य मानव वन्य जीव सह अस्तित्व की आवश्यकता शीर्षक से एक रिपोर्ट जारी की है, जिसमें कहा गया है कि दुनिया की सबसे प्रतिष्ठित प्रजातियां मनुष्य और जानवरों के बीच संघर्ष के प्रमुख कारणों में से एक के रूप में खतरा है। Options are A International Union for Conservation of Nature and World Wide Fund for Nature, B United Nation Framework Convention on Climate Change and United Nation Environment Programme, C United Nation Framework Convention on Climate Change and International Union for Conservation of Nature, D the World Wide Fund for Nature and United Nation Environment Programme, E none of the above, more than one of the above. So try to give your answer. अपना आंसर दीजिए सभी कमेंट सेक्शन में। आंसर है D option, the World Wide Fund for Nature and United Nation Environment Programme, प्रकृति और संयुक्त राष्ट्र पर्यावरण कार्यक्रम के लिए विश्वव्यापी कोष। Question number 6 is, which country has implemented one of the world's largest floating solar panel farms spanning an area equivalent to 45 hectares and producing electricity to power the island's 5 water treatment plant? किस देश ने दुनिया के सबसे बड़े फ्लोटिंग सोलर पैनल फार्मों में से एक को लागू किया है जो 45 हेक्टेयर के बराबर क्षेत्र में फैला है और द्वीप के 5 जल उपचार संयंत्रों को बिजली देने के लिए बिजली का उत्पादन करता है? Options are A Singapore, B Australia, C Canada, D Brazil and E none of the above, more than one of the above. So try to give your answer. सभी अपना आंसर दीजिए कमेंट सेक्शन में। Answer is A option Singapore. तो सिंगापुर ने वर्ल्ड का largest floating solar panel farm, अ, जो है इम्प्लीमेंट किया है और इसका एरिया कितना है? 45 हेक्टेयर 111.2 एकर्स। ये इलेक्ट्रिसिटी प्रोवाइड करेगा, पावर प्रोवाइड करेगा आइलैंड्स को जहां पर 5 वाटर ट्रीटमेंट प्लांट्स लगाए गए हैं। तो इस प्रोजेक्ट का मेन एम यही है कि इलेक्ट्रिसिटी प्रोवाइड करेगा 1,22,000 सोलर पैनल्स के थ्रू इस साइट पे, और ये मल्टीप्लाई करेगा सोलर एनर्जी प्रोडक्शन को बाय 4 टाइम्स बाय 2025। तो 4 गुना करेगा 2025 तक, जिससे कि टैकल किया जाएगा क्लाइमेट चेंज की प्रॉब्लम को भी। तो फ्लोटिंग सोलर फार्म जो है ये परफॉर्म करते हैं बिटवीन 5% से 15% better than the land solar farm से। तो ये बात भी आपको ध्यान रखनी है। इसकी वजह से जो कूलिंग इफेक्ट होता है वाटर का, उससे क्लाइमेट चेंज की प्रॉब्लम को सॉल्व किया जा सकता है।
Question number seventh, which country announced that S-500 is the most advanced anti-missile system in the world and it is expected to have a range of 600 kilometer. This missile system is also capable of countering attack from the space. तो किस देश ने घोषणा की है कि एस पाँच सौ दुनिया की सबसे उन्नत मिसाइल रोधी प्रणाली है, इसकी सीमा 600 किलोमीटर होने की उम्मीद है। यह मिसाइल प्रणाली अंतरिक्ष से हमलों का मुकाबला करने में भी सक्षम है। Options are A India, B USA, C China, D Japan and E none of the above, more than one of the above. So try to give your answer. अपना आंसर दीजिए कमेंट सेक्शन में सभी। आंसर है इसका ई ऑप्शन। तो इसका आंसर रहेगा रशिया। रशिया ने अनाउंस किया है कि S five hundred most advance anti missile system है वर्ल्ड का और इसकी एक्सपेक्टेड रेंज आपको याद रखनी है 600 किलोमीटर है। ये मिसाइल सिस्टम कहाँ से टेस्ट फायर किया गया है इसका? कापुस्तिन या ट्रेनिंग ग्राउंड से। Question number eight is Ramgarh Vishdhari Sanctuary in which state of India has been sanctioned 52nd Tiger Reserve of India by the Ministry of Environment, Forest and Climate Change. Bharat के किस राज्य में रामगढ़ विषधारी अभयारण्य को पर्यावरण, वन और जलवायु परिवर्तन मंत्रालय द्वारा भारत के बावनवें टाइगर रिजर्व को मंजूरी दी गई है? Options are A Uttar Pradesh, B Rajasthan, C Madhya Pradesh, D Maharashtra and E none of the above, more than one of the above. So try to give your answer. अपना आंसर दीजिए सभी कमेंट सेक्शन में। Answer is B option Rajasthan. तो आपको याद रखना है कि राजस्थान विश्वधारी सेंचुरी बूंदी डिस्ट्रिक्ट ऑफ राजस्थान में सैंक्शन की गया है इसने फोर्थ टाइगर रिजर्व राजस्थान का। और भारत का कौन से नंबर वाला है ये? फिफ्टी सेकेंड टाइगर रिजर्व है। और किसने किया है इसको? Ministry of Environment, Forest and Climate Change ने। Question number ninth is which Central University of India polar biologist has discovered Bryum bhartiensis, a new native species of moss from Antarctica, and the species is named after India as a tribute to India and its Antarctic station Bharti. Bharat के किस केंद्रीय विश्वविद्यालय के ध्रुवीय जीव विज्ञानी ने अंटार्कटिका से काई की एक नई देशी प्रजाति ब्रायम भारतीनेसिस की खोज की है? भारत और उसके अंटार्कटिक स्टेशन भारती को श्रद्धांजलि के रूप में भारत के नाम पर इस प्रजाति का नाम रखा गया है। Options are A Central University Tezpur, B Central University Karnataka, C Central University Punjab and D Central University Rajasthan. E none of the above, more than one of the above. So try to give your answer. अपना आंसर दीजिए सभी।
Answer is C option, Central University of Punjab. तो सेंट्रल यूनिवर्सिटी ऑफ पंजाब ने ब्रायम भारतीनेसिस न्यू नेटिव स्पीशीज है ये मॉस के अंटार्कटिका से इसको डिस्कवर किया है। और जो ये स्पीशीज है इनका नाम इंडिया को ट्रिब्यूट किया गया है, इंडिया के नाम पे पड़ा है। और ये जो अंटार्कटिक स्टेशन है इंडिया का भारती, तो उसके वहाँ पर इसको ट्रिब्यूट दिया गया है। तो ये ब्रायनम भारतीनेसिस जो है ये फर्स्ट प्लांट स्पीशीज है जो डिस्कवर किए गए हैं अंटार्कटिका से through the mission Indian Antarctic mission. तो आपको ये भी याद रखना है इंडियन अंटार्कटिक मिशन कब शुरू हुआ था, 1981 में, 1981 में। और जो ये स्पीशीज़ है ये कंफर्म किया गया है न्यू स्पीशीज़ ऑफ मॉस जो डिस्कवर किया गया है पहली बार देश के अंदर। तो कुछ एस्पिरेंट्स ने क्यूरी की थी इंस्टाग्राम के थ्रू कि मैम जो आप इंफॉर्मेशन प्रोवाइड कर रहे हैं वही आ, हमारे लिए इनफ है या आप, हम कोई और भी करंट अफेयर्स पढ़ें। तो एस्पिरेंट्स हम इतना ज़्यादा डाटा आपको प्रोवाइड करते हैं, ऐसे क्वेश्चन आपको कहीं पे भी नहीं मिलेंगे, आपको भी पता होगा। तो हमारे क्वेश्चंस को और एक्सप्लेनेशन को अगर आप ध्यान से सुन लेंगे तो एग्जाम तक आपका सारा करंट अफेयर्स हम यहीं पर कवर करा देंगे। Pdf के थ्रू आप रिवीजन करते रहिए, क्वेश्चन आंसर सॉल्व करते रहिए, बट एक्सप्लेनेशन को सुनते रहिए और रिवाइज करते रहिए। नोट डाउन करने की ज़रूरत नहीं है, बस वीडियो को आप सुनिएगा तो सुनने से वीडियो ज़्यादा अच्छे से आपको याद रहेगा और बाद में एग्जाम तक इसको रिवाइज करते रहिए ताकि आप चीज़ों को भूले नहीं। Question number 10th, India's first cryptogamic garden, which has nearly 50 species of lichen, ferns and fungi, was inaugurated at which place? Bharat का पहला क्रिप्टोगैमिक उद्यान जिसमें लाइकन, फर्न और कवक की लगभग 50 प्रजातियां हैं, उसका उद्घाटन कहाँ किया गया है? Options are A Patna Bihar, B Shimla Himachal Pradesh, C Dehradun Uttarakhand, D Bhopal MP and E none of the above, more than one of the above. So try to give your answer. अपना आंसर दीजिए कमेंट सेक्शन में सभी। Answer is C option Dehradun Uttarakhand. तो जो इंडिया का फर्स्ट क्रिप्टोगैमिक गार्डन है जिसमें अराउंड 50 स्पीशीज है लाइकन, फर्न्स और फंगस के, वो Deoban area of Dehradun district Uttarakhand में इनोग्रेट किया गया है। तो ये इनको इनोग्रेट किसने किया है? सोशल एक्टिविटीज अनूप नौटियाल ने। क्रिप्टोगैमिक का मतलब होता है कि हिडन रिप्रोडक्शन, इसका मतलब होता है कि देयर इज नो सीड, कोई फ्लावर नहीं प्रोड्यूस नहीं हुआ है क्रिप्टोगैमिक प्रोसेस के थ्रू। तो जो एल्गी बैरोफाइट्स होते हैं जैसे कि मॉस, लेवर वुड्स वगैरह हो गए, लाइकन्स हो गए, फंगस हो गए, तो ये बेस्ट नोन ग्रुप्स है क्रिप्टोगैम के। तो ये एग्जाम्पल भी पूछ सकते हैं। इंपॉर्टेंट चीज़ ये भी है कि ये गुड बायो इंडिकेटर स्पीशीज होते हैं जैसे कि लाइकन्स, ये क्वेश्चन भी बहुत बार एग्जाम में आता है। तो इनसे कोई भी पोल्यूशन या नहीं होता है, इन्फेक्टेड एरियाज भी नहीं इनसे जनरेट होते हैं, तो ये गुड बायो इंडिकेटर्स कहलाते हैं। क्या नाम है इनका? लाइकन्स।
Question number 11, the Chief Minister Nitish Kumar embarked on his 3-week long campaign for social reform Christian Samaj Sudhar Abhiyan on December 22 from which city of Bihar? मुख्यमंत्री नीतीश कुमार जी ने 22 दिसंबर को बिहार के किस शहर में सामाजिक सुधार के लिए अपने 3 सप्ताह के लंबे अभियान को समाज सुधार अभियान नाम दिया है? Options are A Bettiah, B Motihari, C Samastipur, D Darbhanga and E none of the above, more than one of the above. So try to give your answer. अपना आंसर दीजिए सभी। Answer is B option Motihari. तो इस क्वेश्चन से रिलेटेड एक्सप्लेनेशन हमने टेलीग्राम चैनल पर प्रोवाइड की थी, वहां से भी आप इंफॉर्मेशन फॉलो करते रहिए regularly. Question number 12, in which university of Bihar is the study of Hindu studies Sanatan going to be start in 2022? 2022 में हिंदू अध्ययन सनातन की पढ़ाई बिहार के किस विश्वविद्यालय में शुरू होने जा रही है? Options are A Baba Saheb Bhimrao Ambedkar Bihar university, B Lalit Narayan Mithila university, C Nalanda university and D Patna university. E none of the above, more than one of the above. So try to give your answer. अपना आंसर दीजिए। Answer is C option Nalanda university. तो जो हिंदू स्टडीज सनातन है वो स्टार्ट होगी बिहार के फेमस नालंदा यूनिवर्सिटी में फ्रॉम 2022 से। Number 13, Sanjeev Kumar has been awarded the Nelson Mandela Nobel Peace Award from Nalanda, Bihar. Sanjeev Kumar is known as which of the following? Sanjeev Kumar को नालंदा बिहार से नेल्सन मंडेला नोबेल शांति पुरस्कार से सम्मानित किया गया है, जिन्हें किस रूप में जाना जाता है? ऑप्शंस है A tomato man, B onion man, C water man and D forest man. E none of the above, more than one of the above. So try to give your answer. Very very important question. Answer दीजिए सभी। Answer is E option none of the above. तो इसका आंसर रहेगा he is known as mushroom man बोला जाता है इन्हें। इसकी एक्सप्लेनेशन भी टेलीग्राम चैनल पर हमने प्रोवाइड की है, वहां से अच्छे से देख लीजिएगा आप सभी। Question number 14, CM Nitish Kumar will provide one time financial assistance of how much rupees each to the people engaged in the production of Neera palm juice. Neera palm juice के उत्पादन में लगे लोगों को मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने एक मुश्त कितने रुपए की वित्तीय सहायता प्रदान करेंगे? ऑप्शंस हैं A 10,000 rupees, B 50,000 rupees, C 1 lakh and D 2 lakh. E none of the above, more than one of the above. So try to give your answer. अपना आंसर दीजिए सभी।
Answer is C option 1 lakh rupees. जो, जो भी स्टूडेंट्स टेलीग्राम का डाटा फॉलो कर रहे हैं और उसको याद भी रख रहे हैं, वो ज़रूरी है, ज़्यादा याद रहना चाहिए आपको। सभी ने ये क्वेश्चन को करेक्ट किया होगा। Number 15, which river of Bihar does originate from Someshwar hills and flow parallel to the river Gandak? Bihar की कौन सी नदी सोमेश्वर पहाड़ियों से निकलती है और गंडक नदी के समानांतर बहती है? Options are A Son river, B Bagmati, C Kamla, D Buri Gandak and E none of the above, more than one of the above. So सभी अपना आंसर दीजिए कमेंट सेक्शन में। Answer is D option Buri Gandak. तो बूढ़ी गंडक रिवर जो है वो कौन सी रिवर की ट्रिब्यूटरी है? गंगे रिवर की। और इस रिवर को नारायणी भी बोला जाता है जब ये अपर रिचेज में फ्लो करती है, बहती है। तो बूढ़ी गंडक जो है ये पैरेलल फ्लो करती है ईस्ट ऑफ गंडक रिवर के, और ये एक ओल्ड चैनल भी है और इसका सोर्स भी आपको याद रखना है कहाँ से रिवर निकलती है, वेस्ट चंपारण बेतिया डिस्ट्रिक्ट से। फ्रेंड्स अपना फीडबैक जो है वो मेन कमेंट सेक्शन में ज़रूर दीजिएगा टेस्ट के बाद कि आपको क्वेश्चन कैसे लग रहे हैं और आपके कितने क्वेश्चंस करेक्ट हो रहे हैं। एक इंपॉर्टेंट चीज़ ये है कि हमने बोला था 67 bpsc cdpo के लिए हम आपको वीडियोस प्रोवाइड करेंगे, तो हमने टेलीग्राम पे आपको एक प्लेलिस्ट प्रोवाइड की है, एक ही जगह सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन 67 बीपीएससी के अभी हमने प्रोवाइड किए हैं, सब्जेक्ट वाइज भी हैं और फुल लेट टेस्ट भी है, उसको आप अटेम्प्ट करिए जाके, उससे आपकी प्रैक्टिस और ज़्यादा अच्छी हो जाएगी। और इम्पोर्टेंट चीज़ ये है कि वो सभी ज़रूरी क्वेश्चन है तो उसको आप अटेम्प्ट करिए, वहाँ से मैक्सिमम क्वेश्चन आपको एग्जाम में दिखेंगे। और आने वाले टाइम में हम आपको और ज़्यादा अच्छी वीडियोस प्रोवाइड करेंगे। तो जो भी स्टूडेंट्स दोनों एग्जाम के लिए प्रिपेयर कर रहे हैं वो साथ साथ प्रिपरेशन करते रहिए। Question number 17, the government of Bihar has a scheme to increase forestry और green tree coverage in the state and to create the awareness about the plantation among the general public. Name the scheme. Bihar सरकार के पास राज्य में वानिकी या हरे वृक्षों का आच्छादन बढ़ाने और आम जनता के बीच वृक्ष आरोपण के बारे में जागरूकता पैदा करने की योजना है। इस योजना का नाम बताइए। ऑप्शंस हैं A plant tree mission, B one Mahotsav, C हर परिसर हरा परिसर, D Jal Jeevan Hariyali mission, E none of the above, more than one of the above. So try to give your answer. सभी एस्पिरेंट अपना आंसर कमेंट सेक्शन में दीजिए। Answer is D option, Jal Jeevan Hariyali mission. तो इस मिशन के बारे में पढ़ लेते हैं, बहुत इंपॉर्टेंट है ये।
तो ये मिशन जो है ये मल्टी स्टेक होल्डर प्रोग्राम है जिसका मेन ऑब्जेक्टिव लक्ष्य क्या है, क्लाइमेट को सस्टेन रखना है, कंजर्वेशन करना है और रेजुविनेशन करना है जो भी वाटर बॉडीज़ हैं, और वाटर बॉडीज़ को पोल्यूशन फ्री बनाना इसका मेन एम है। तो इसमें जो ग्राउंड वाटर है लेवल है उसको मेंटेन भी किया जाएगा और साथ ही साथ जो एडिक्वेट वाटर अवेलेबिलिटी है वो भी प्रोवाइड की जाएगी। तो ये वाटर बॉडीज़ के पोल्यूशन से और क्लाइमेट चेंज से रिलेटेड है और इसमें क्लाइमेट रेजिलिएंट एग्रीकल्चर को भी सपोर्ट किया जाएगा और एनर्जी कंजर्वेशन भी किया जाएगा। तो ये इसके सारे मेन एम्स हैं। अगर आपको थोड़ा फास्ट लगता है तो आप वीडियो को स्लो करके इन सबको सुन लीजिए अच्छे से और नोट डाउन भी कर सकते हैं। Question number 18, Phanishwar Nath Renu's classic work Maila Aanchal and Nagarjun novel Ratinath Ki Chachi will now convert in which languages? Phanishwar Nath Renu की क्लासिक कृति मैला आंचल और नागार्जुन का उपन्यास रतिनाथ की चाची अब किन भाषाओं में परिवर्तित होगी? ऑप्शंस हैं A Bhojpuri, B Maithili, C Urdu and D English, E none of the above, more than one of the above. So try to give your answer. अपना आंसर दीजिए सभी। Answer is B option Maithili. Question number 19, by which time the Bihar state government has started the scheme to install free smart prepaid meters for all the electricity consumer? Bihar राज्य ने किस समय तक सभी बिजली उपभोक्ताओं के लिए मुफ्त स्मार्ट प्रीपेड मीटर लगाने की योजना शुरू की है? ऑप्शंस है A 2022, B 2025, C 2030 and D 2035, E none of the above, more than one of the above. So try to give your answer. अपना आंसर दीजिए सभी। आंसर इज बी ऑप्शन 2025। तो बिहार सीएम नीतीश कुमार जी ने लॉन्च किया ये स्कीम। इसका बजट आपको याद रखना है रुपी 12,657 करोड़, 12,657 करोड़। और इसमें इंस्टॉलेशन किया जाएगा स्मार्ट प्रीपेड इलेक्ट्रिक मीटर्स का सभी हाउस होल्ड, सभी घरों के अंदर बाय मार्च 2025 तक। तो इस स्कीम को लॉन्च किया गया और यहाँ पर जो नीतीश कुमार जी उन्होंने ये भी बोला था कि अगर ये प्रोजेक्ट कंप्लीट हो गया तो ये बिहार स्टेट के लिए बहुत बड़ी अचीवमेंट है पावर सेक्टर के लिए। Question number 20, Bihar famous Govind Bhog rice which is cultivated on a large scale in which district of Bihar? Bihar का प्रसिद्ध गोविंद भोग चावल जिसकी खेती बड़े पैमाने पर किस जिले में की जाती है? ऑप्शन है A Buxar, B East Champaran, C West Champaran, D Patna and E none of the above, more than one of the above. So try to give your answer. सभी अपना आंसर दीजिए।
Answer is E option. तो यहाँ पर आंसर होगा कैमूर डिस्ट्रिक्ट ऑफ बिहार। तो बिहार का फेमस गोविंद भोग राइस है जो बहुत बड़ी मात्रा में कल्टीवेट किया जाता है कैमूर डिस्ट्रिक्ट में और ये बहुत सेंचुरी से इसको उगाया जा रहा है और इसको यूज़ किया जाता है for offering bhog to Ram Lalla Virajman idol in Ayodhya के लिए। Question number 21, Union Transport Minister Nitin Gadkari inaugurated the country's first private LNG liquefied natural gas plant in which city of India in 2021, and it has been set up by the Baidyanath Ayurvedic Group. केंद्रीय परिवहन मंत्री नितिन गडकरी ने 2021 में भारत के किस शहर में देश के पहले निजी एलएनजी संयंत्र का उद्घाटन किया है और इसे बैद्यनाथ आयुर्वेदिक समूह द्वारा स्थापित किया जाता है? Options are A Patna, B Lucknow, C Nagpur, D Indore and E none of the above, more than one of the above. So try to give your answer. अपना आंसर दीजिए सभी। Answer is C option, Nagpur. Question number 22, which country launched its National Carbon Commission Trading Scheme 2021, creating the largest carbon market in the world with the objective to control and to reduce the carbon emission and to foster the low carbon development? किस देश ने कार्बन उत्सर्जन को नियंत्रित करने और कम करने और निम्न कार्बन विकास को बढ़ावा देने के उद्देश्य से दुनिया में सबसे बड़ा कार्बन बाजार बनाने के लिए अपनी राष्ट्रीय कार्बन उत्सर्जन व्यापार योजना 2021 को शुरू किया है? ऑप्शंस हैं A India, B USA, C China, D Russia and E none of the above, more than one of the above. So try to give your answer. अपना आंसर दीजिए कमेंट सेक्शन में सभी। Answer is C option, China. Question number 23, which space organization is going to launch two satellite to Venus, the Earth nearest planetary neighbor, and these two missions aim to understand how Venus became an inferno-like world when it has so many other characteristics similar to ours and may have been the first habitable world in the solar system, complete with an ocean and Earth-like climate. कौन सा अंतरिक्ष संगठन पृथ्वी के निकटतम ग्रह पड़ोसी शुक्र के लिए दो उपग्रह को लॉन्च करने जा रहा है और इन दो मिशनों का उद्देश्य यह समझना है कि शुक्र कैसे एक नरक जैसी दुनिया बन गया है जब इससे हमारे जैसे कई अन्य विशेषताएं हैं और मंडल में पहली रहने योग्य दुनिया हो सकती है जो एक महासागर और पृथ्वी जैसे जलवायु के साथ पूर्ण हो सकती है। ऑप्शंस है A ISRO, B JAXA, C Roscosmos, D NASA, E none of the above, more than one of the above. So try to give your answer. अपना आंसर दीजिए कमेंट सेक्शन में सभी।
Answer is D option, NASA. तो नासा का जो मैगलन स्पेस क्राफ्ट है और पाइनर वीनस ऑर्बिटर है, तो नासा ने सेलेक्ट किया कि ये दोनों न्यू मिशन जो है वो, आ, क्रिएट करेंगे फॉर द वीनस, जो अर्थ का नियरेस्ट प्लानिटरी नेबर प्लैनेट है। Question number 24, which of the following statement is are not correct regarding e rupee digital payment solution? E rupee digital भुगतान समाधान के संबंध में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही नहीं है? A, e rupee is a cashless and contactless instrument for digital payment. B, it is a QR code और SMS string based e voucher which is delivered to the mobile of the beneficiaries. C, it has been developed by the Reserve Bank of India on its UPI platform in collaboration with the Department of Financial Services, Ministry of Health and Family Welfare and National Health Authority. D, the user of this seamless one-time payment mechanism will be able to redeem the voucher without a card, digital payment app or internet banking access at service provider. E, none of the above, more than one of the above. So try to give your answer. अपना आंसर दीजिए सभी। आंसर इज सी ऑप्शन। तो यहाँ पर सी ऑप्शन गलत है because, uh, e rupee digital payment solution जो है ये डेवलप किया गया है by National Payment Corporation of India NPCI के द्वारा ऑन इट्स यूपीआई प्लेटफॉर्म के थ्रू, और किसके साथ मिलकर किया है? Department of Financial Services, Ministry of Health and Family Welfare और नेशनल हेल्थ अथॉरिटी के साथ। अदर स्टेटमेंट्स को इस स्कीम से रिलेटेड एज इट इज आप लर्न कर लीजिए। सी मैंने आपको बता दिया है। Number 25, which Ministry of India has formulated a scheme SMILE, that is support for marginalized individual for livelihood and enterprise, which include the sub-scheme Central Sector Scheme for the Comprehensive Rehabilitation of Persons Engaged in Act of Begging. Bharat के किस मंत्रालय ने स्माइल आजीविका और उद्यम के लिए सीमांत व्यक्तियों के लिए समर्थन योजना तैयार की है, जिसमें उप योजना भीख मांगने के कार्य में लगे व्यक्तियों के व्यापक पुनर्वास के लिए केंद्रीय क्षेत्र योजना शामिल है? ऑप्शंस देखते हैं। A Ministry of Home Affairs गृह मंत्रालय, बी मिनिस्ट्री ऑफ रेलवे रेल मंत्रालय, C Ministry of Housing and Urban Affair आवास और शहरी मामलों के मंत्रालय, D Ministry of Social Justice and Empowerment सामाजिक न्याय और अधिकारिता मंत्रालय, E none of the above, more than one of the above. So try to give your answer. अपना आंसर दीजिए सभी। Answer is D option, Ministry of Social Justice and Empowerment.
Question number 26, Utkarsh 2022, a medium term strategy framework was launched by which organization of India? Utkarsh 2022 Bharat के किस संगठन द्वारा एक माध्यम अवधि की रणनीति ढांचा शुरू किया गया है? ऑप्शंस है A NABARD, B RBI, C SEBI, D SIDBI and E none of the above, more than one of the above. So try to give your answer. अपना आंसर दीजिए सभी। Answer is B option RBI. तो उत्कर्ष 2022 एक मीडियम टर्म स्ट्रैटेजी फ्रेमवर्क है जिसको 23 जुलाई 2019 को आरबीआई ने लॉन्च किया था और इसका मेन एम ये है कि इसमें एक्सीलेंस अचीव करनी है by the performance of RBI का जो मैंडेट है कि सिटीज़न का ट्रस्ट बढ़े और साथ ही साथ अदर इंस्टीट्यूशन भी आरबीआई के ऊपर ज़्यादा से ज़्यादा ट्रस्ट कर सकें। इसका मेन एम ये है कि प्रमोट करना है इकोनॉमिक और फाइनेंशियल वेलबींग जो है लोगों के लिए, पीपल ऑफ इंडिया के लिए, in terms of prices and financial stability. Question number 27, what is India's rank on 17 Sustainable Development Goal adopted as a part of 2030 UN agenda? Very important question. 2030 संयुक्त राष्ट्र एजेंडा के एक भाग के रूप में अपनाए गए 17 सतत विकास लक्ष्यों पर भारत की रैंक क्या है? ऑप्शंस हैं A forty third rank, B sixty third rank, C one hundred five rank, D one hundred seventeen and E none of the above, more than one of the above. So try to give your answer. अपना आंसर दीजिए सभी। आंसर है इसका डी ऑप्शन 117th रैंक, यानी कि 117 रैंक है, आपको याद रखनी है। Question number 28, which state or union territory government has signed a deal with New Zealand to transform sheep farming? भेड़ पालन को बदलने के लिए किस राज्य केंद्र शासित प्रदेश की सरकार ने न्यूजीलैंड के साथ एक समझौते पर हस्ताक्षर किया है? ऑप्शंस है A Delhi, B Uttarakhand, C Himachal Pradesh, D Ladakh and E none of the above, more than one of the above. So try to give your answer. अपना आंसर दीजिए सभी। Answer is E option none of the above. तो इसका आंसर है जम्मू एंड कश्मीर गवर्नमेंट। तो जम्मू एंड कश्मीर गवर्नमेंट ने साइन किया है पैक्ट न्यूजीलैंड के साथ, इसमें ट्रांसफॉर्म किया जाएगा शिप फार्मिंग सेक्टर को और इसका मेन एम ऑब्जेक्टिव ये है कि ये एग्रीमेंट के द्वारा इम्प्रूव किया जाएगा फार्मर्स की जो रेम्यूनरेशन है और ट्रांसफर ऑफ टेक्नोलॉजी को रिसर्च और डेवलपमेंट से रिलेटेड इम्प्रूव किया जाएगा।
Question number 29, NITI Aayog has launched which program to initiate transformation in the education and health sector with the state government? NITI Aayog ने राज्य सरकारों के साथ शिक्षा और स्वास्थ्य क्षेत्र में परिवर्तन शुरू करने के लिए कौन सा कार्यक्रम शुरू किया है? ऑप्शंस आर ए प्रोजेक्ट सात ई, बी एजुकेशन स्वास्थ्य and health innovation programme, C option is शिक्षा और programme, D education with health scheme, E none of the above, more than one of the above. So try to give your answer. अपना आंसर दीजिए। Answer is A option, project सात ई। तो प्रोजेक्ट सात ई का फुल फॉर्म याद रखिए पहले, sustainable action for transforming human capital. तो इसमें ह्यूमन कैपिटल एजुकेशन के लिए वर्क किया जाएगा और ये प्रोग्राम 2017 में लॉन्च किया गया था। इसमें आइडेंटिफाई किया जाएगा 3 मॉडल रोल मॉडल स्टेट्स को एजुकेशन यानी कि स्कूल एजुकेशन सेक्टर के लिए, और यहाँ पर सिलेक्शन प्रोसेस में झारखंड, उड़ीसा और एमपी स्टेट्स को चूज किया गया है। Question number 30, which aspect is concern with the Jeevika a landmark poverty elimination initiative? कौन सा पहलू जीविका से संबंधित है? एक ऐतिहासिक गरीबी उन्मूलन पहल है। ऑप्शंस हैं A human and social capital, मानव और सामाजिक पूंजी, बी इनोवेशन नवाचार, C livelihood promotion and D market linkages, E none of the above, more than one of the above. So try to give your answer. सभी अपना आंसर दीजिए। Answer is C option, livelihood promotion. तो गवर्नमेंट ऑफ बिहार ने through Bihar rural livelihood promotion society है एक, जो ऑटोनोमस बॉडी है, किसके under? Department of rural development के थ्रू स्प्रेड किया है heading locally project of World Bank को, जिसको एड किया गया है बिहार रूरल लाइवलीहुड के द्वारा, जिसका नाम है जीविका। तो इसका मेन ऑब्जेक्टिव है सोशल और इकोनॉमिक एम्पावरमेंट करना है रूरल पुअर की, जो लाइवलीहुड्स प्रोवाइड करना है उनको, और प्रमोशन करना है, और साथ ही साथ component of Bihar Kosi flood recovery project के भी इसमें इंक्लूडेड है। तो ये जीविका आपको याद रखनी है, एग्जाम के लिए बहुत ज़रूरी है ये scheme. Question number 31, in calves that consume large quantities of milk the curdling of milk take place due to which of the following? अधिक मात्रा में दूध का सेवन करने वाले बछड़ों में दूध का जमना किसके कारण होता है? ऑप्शंस हैं A large variety of useful bacteria, उपयोगी बैक्टीरिया की एक विशाल विविधता के कारण, B high acid content of gastric juices, gastric juice की उच्च एसिड सामग्री के कारण, C the action of rennin, rennin की कार्रवाई, D action of pepsin and E none of the above, more than one of the above. So try to give your answer. अपना आंसर दीजिए सभी।
Answer is C option, the action of renin. तो रेनिन का मेन फंक्शन ये होता है कि ये इंक्रीज करता है ब्लड प्रेशर को और साथ ही साथ लीड करता है रिस्टोर करने में जो भी परफ्यूजन प्रेशर होता है किडनी के अंदर। तो रेनिन जो है it is secreted from the juxta glomerular kidney cells होते हैं, वो इसको सिक्रेट करते हैं और ये चेंज करता है रीनल परफ्यूजन प्रोसेसेस के अंदर भी। किसके थ्रू? रिसेप्टर्स जो होते हैं वस्कुलर वॉल्स के अंदर, उसके थ्रू वर्क करता है। Number 32, consider the following pairs. First column में मिनरल डेफिशिएंसी बताइए और दूसरे में डिजीज जो इससे रोग होता है वो बताया। तो इसको आपको सही सुमेलित करना है। One is calcium bone, B iodine goitre, 3 iron anaemia. So आपके ऑप्शंस हैं A only 1 and 2, B only 2 and 3, C only 3, D 1, 2 and 3, E none of the above, more than one of the above. So try to give your answer. अपना आंसर दीजिए कमेंट सेक्शन में। इसका आंसर है डी ऑप्शन 1, 2 एंड 3। तो ऑल जो है करेक्ट है। कैल्शियम की कमी से बोन में डिजीजेज हो जाती हैं, आयोडीन की कमी से गोइटर होता है और आयरन की कमी से एनीमिया कॉज होता है। Number 33, lacrimal apparatus, lacrimal artery, lacrimal bone, lacrimal duct and lacrimal fossa and lacrimal fluid and gland are the parts of which organ of the body? Options हैं A nose, B kidney, C eye, D liver, E none of the above, more than one of the above. तो ये सभी उपकरण शरीर के किस अंग के अंग हैं आपको बताना है। ट्राई कीजिए option. Answer is C option eye. तो ये सारे लैक्रिमल ग्लैंड जो होता है ये, अ, सिक्रेट करता है जो हमारे टीयर्स होते हैं, आंसू होते हैं उसको, और ये एक्सक्रीटरी डक्ट है जो कन्वे करता है कि जो फ्लूइड है सरफेस ऑफ ह्यूमन आई के अंदर आ गया है। तो इसकी जे शेप होती है इस ग्लैंड की और ये लोकेटेड होता है लैक्रिमल फोसा के अंदर। Question number 34, recently seen in news, Panex 21 is related to which of the following? Options हैं A military exercise between India and France. हाल ही में समाचारों में देखा गया पैनेक्स 21 किससे संबंधित है? भारत और फ्रांस के बीच सैन्य अभ्यास से। B humanitarian assistance and disaster relief exercise, मानवीय सहायता और आपदा राहत अभ्यास से। C military exercise between India and Australia, Bharat और ऑस्ट्रेलिया के बीच सैन्य अभ्यास से। D trade agreement sign between India and USA, Bharat और यूएसए के बीच हस्ताक्षरित व्यापार समझौता से। E none of the above, more than one of the above. So try to give your answer. अपना आंसर दीजिए कमेंट सेक्शन में।
Answer is B option. So ये किससे रिलेटेड है? मानवीय सहायता और आपदा राहत अभ्यास से। तो जो पैनेक्स 21 है ये एक ट्राई सर्विसेज है, humanitarian aid and disaster relief exercise है। इसमें तीन चीज़ें हैं, ह्यूमैनिटेरियन एड भी प्रोवाइड किया जाएगा, डिजास्टर रिलीफ एक्सरसाइज भी है। ये बिम्स्टेक मेंबर स्टेट्स हैं, उन्होंने 22 दिसंबर 2021 को पुणे में इसको ऑर्गेनाइज किया था, जिसका नाम है पैनेक्स 21, और ये southern command of Indian army के द्वारा ऑर्गेनाइज किया गया था। Question number 35, passivated emitter and rear contact technology recently in the news is related to which of the following? हाल ही में खबरों में रही पैविस एमिटर और रियर कनेक्टिव टेक्नोलॉजी किससे संबंधित है? Options are A solar cell technology, B detection of gravitational wave, गुरु तत्व आकर्षण तरंगों का पता लगाना, या फिर सौर सेल प्रौद्योगिकी, C pulse oximeter, D X-ray imaging, E none of the above, more than one of the above. So try to give your answer. अपना आंसर दीजिए सभी। आंसर है इसका A option, solar cell technology. जो पैसिवेटेड अमीटर या रियर कॉन्टैक्ट सोलर सेल्स होते हैं उनको PERC solar cells भी कहा जाता है, और ये आने वाले टाइम में ये बहुत कॉमन ऑप्शन है सोलर पैनल्स बनाने के लिए। तो PERC solar cells जो है इनको मॉडिफाई कन्वेंशनल सेल भी बोलते हैं और इनको मॉडिफाई किया जाता है, और ये अनेबल होते हैं कि ये प्रोड्यूस करते हैं 6 से 12% ज़्यादा energy than the conventional solar panel के कंपैरिजन में। Question number 36, Sardar Sarovar Dam is the terminal dam built on the Narmada River called as the lifeline of which state? Sardar Sarovar बांध नर्मदा नदी पर बना टर्मिनल बांध है जिसे किस राज्य की जीवन रेखा कहा जाता है? Options are A Bihar, B Jharkhand, C Gujarat, D Maharashtra and E none of the above, more than one of the above. So try to give your answer. अपना आंसर दीजिए सभी। आंसर है C option Gujarat. Question number 37, India has kept away from the recent European Union US pledge to slash the methane emission by 30% by 2030, despite India being the world's dash largest emitter of methane. Bharat ने हाल ही में यूरोपियन संघ अमेरिका द्वारा 2030 तक मीथेन उत्सर्जन को 30% तक कम करने की प्रतिज्ञा से दूर रखा है, जबकि भारत दुनिया में मीथेन का सबसे बड़ा उत्सर्जक देश है। ऑप्शंस हैं A first, B third, C fourth, D second and E none of the above, more than one of the above. So try to give your answer. आपको रैंक बतानी है इंडिया की।
आंसर है इसका बी ऑप्शन थर्ड। इसमें इंपॉर्टेंट चीज़ ये याद रखनी है कि क्लाइमेट स्मार्ट एग्रीकल्चर क्या होता है। तो इसमें क्या होता है कि रीथिंक करना पड़ता है पावर और फर्टिलाइजर सब्सिडीज जो प्रोवाइड की जाती हैं उसके लिए, जिससे कि एमएसपी को रीओरिएंट किया जाए और प्रोक्योरमेंट पॉलिसीज जो हैं जिससे कि ग्रीन हाउस गैसेस की जो एमिशन है उसको ज़्यादा से ज़्यादा कम किया जाए। तो इंडिया जो है वो रिसेंटली यूरोपियन यूनियन और यूएस के साथ प्लेज किया है कि मीथेन एमिशन को वो कम करेगा, कितना? 30% कम करेगा 2030 तक, जबकि इंडिया जो है वो वर्ल्ड का थर्ड लार्जेस्ट एमिटर है मीथेन में। तो एग्रीकल्चर आपको पता ही है इंडिया में 73% ऑफ कंट्री का मीथेन एमिशन एग्रीकल्चर के थ्रू होता है। तो इससे अगर ये ऐसा पॉलिसी अप्लाई हो गई तो बहुत ज़्यादा डैमेज हो जाएगा वेरियस काइंड ऑफ सब्सिडीज जैसे यूरिया से रिलेटेड या फिर कैनाल इरिगेशन या पावर ऑफ इरिगेशन से related. Question number 38, which of the following is correct for the solar waste handling policy? सौर अपशिष्ट प्रबंधन नीति के लिए निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? A option is India is targeting to generate 100 gigawatt of solar energy by 2022। Bharat 2022 तक 100 गीगावाट सौर ऊर्जा उत्पन्न करने का लक्ष्य बना रहा है। B option is it lack any firm policy on managing the waste that result from use solar panel और फ्रॉम द मैन्युफैक्चरिंग प्रोसेस। उपयोग किए गए सौर पैनलों या निर्माण प्रक्रिया से होने वाले कचरे के प्रबंधन पर इसकी कोई ठोस नीति नहीं है। C International Renewable Energy Agency estimated that global photovoltaic waste will touch 78 million tons by 2050. अंतर्राष्ट्रीय अक्षय ऊर्जा एजेंसी ने अनुमान लगाया है कि वैश्विक फोटोवोल्टाइक अपशिष्ट 2050 तक 78 मिलियन टन तक पहुंच जाएगा। D India expected to be one of the top 5 photovoltaic waste creator and currently consider solar waste as a part of electronic waste and does not account for it separately. Bharat शीर्ष 5 फोटोवोल्टाइक अपशिष्ट रचनाकारों में से एक होने की उम्मीद है और भारत वर्तमान में सौर कचरे को इलेक्ट्रॉनिक कचरे का हिस्सा मानता है और इसका अलग से कोई हिसाब नहीं करता है। E none of the above, more than one of the above. Very very important question, सभी अटेम्प्ट करिए, आंसर दीजिए। आंसर इज ई ऑप्शन। तो इसमें सारे ऑप्शन जो हैं वो करेक्ट हैं, आप एज इट इज इसको लर्न कर लीजिए, बहुत ज़रूरी है एग्जाम के लिए ये पॉलिसी। Question number 39, Daman Ganga Pinjal project related to meet water needs till 2060। 2060 तक पानी की जरूरतों को पूरा करने के लिए दमन गंगा पिंजल परियोजना किस शहर के द्वारा लॉन्च की गई है? ऑप्शंस हैं A Bihar, B Uttar Pradesh, C Mumbai, D Goa and E none of the above, more than one of the above. So try to give your answer, अपना आंसर दीजिए सभी। आंसर है इसका सी ऑप्शन मुंबई।
Question number 40, which of the following statements are correct regarding the green hydrogen policy? Hari hydrogen नीति के संबंध में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? A, the manufacturers of green hydrogen और ammonia may purchase renewable power from the power exchange. Green hydrogen या अमोनिया के निर्माता पावर एक्सचेंज से अक्षय ऊर्जा खरीद सकते हैं। B, interstate transmission charges will be waived for 25 years for such manufacturers. ऐसे निर्माताओं के लिए अंतरराज्यीय प्रसारण शुल्क 25 वर्षों के लिए माफ किया जाएगा। C, manufacturer can also bank the unconsumed renewable power up to 30 days with the distribution company and take it back which required. निर्माता वितरण कंपनी के साथ 30 दिनों तक बिना खपत अक्षय ऊर्जा का बैंक भी कर सकते हैं। D, all of the above and E, none of the above, more than one of the above. So try to give your answer. सभी अपना आंसर बताइए, करेक्ट बताना है। Answer is D option, all of the above. तो इसमें सारे स्टेटमेंट्स करेक्ट हैं एज इट इज, इसको यहाँ से याद कर लीजिए आप। Question number 41, which state will connect the twin city with the water taxi service? कौन सा राज्य जुड़वा शहरों को वाटर टैक्सी सर्विस से जोड़ेगा? Options are A Mumbai, B Kolkata, C Orissa, D Goa and E none of the above, more than one of the above. So try to give your answer, अपना आंसर बताइए। Answer is A option Mumbai. तो union minister of port shipping and waterways ने वर्चुअली फ्लैग ऑफ किया है most awaited water taxi for citizen of Mumbai. तो ये कहाँ से कहाँ तक होगी? फ्रॉम बेलापुर से जेटी तक। तो ये वाटर टैक्सी सर्विस जो है ये दो ट्विन सिटीज ऑफ मुंबई को कनेक्ट करेगी। उसका नाम याद रखना है, मुंबई को नवी मुंबई से कनेक्ट करेगी फॉर द फर्स्ट टाइम। तो जो ये वाटर टैक्सी सर्विस है ये डोमेस्टिक क्रूज टर्मिनल से शुरू होगी और साथ ही साथ ये नियर बाय लोकेशंस को भी कनेक्ट करेगी related with the J N F T Jawaharlal Nehru port trust के साथ। Question number 42, what includes under river Devika project as recently in the news? Devika परियोजना के तहत क्या शामिल है जो हाल ही में खबरों में बना हुआ है? ऑप्शंस हैं A, it build at the cost of over 190 crore and it will complete by June this year. 190 crore रुपए से अधिक की लागत से बनाया गया है और इस साल जून तक पूरा हो जाएगा। B, North India's first river rejuvenation project will offer unique destination both for pilgrim tourist as well as recreational tourist. उत्तर भारत की पहली नदी कायाकल्प परियोजना तीर्थ यात्रियों के साथ साथ मनोरंजन पर्यटकों दोनों के लिए एक अद्वितीय गंतव्य प्रदान करेगी। C option is the project include the construction of 3 sewage plant of 8 M L D, 4 MLD, 1.6 MLD capacity sewerage network of 129.27 kilometer. D option is on completion of the project the river will see the reduction in the pollution and improvement in water quality. तो परियोजना के पूरा होने पर नदियों को प्रदूषण में कमी और पानी की गुणवत्ता में सुधार देखने को मिलेगा। E none of the above, more than one of the above. So try to give your answer. Very important question. Answer दीजिए सभी अपना कमेंट सेक्शन में। आंसर is E option. तो इसमें सभी स्टेटमेंट्स करेक्ट हैं, आप एज इट इज इसको यहाँ से याद कर लीजिए। इन मेन चीज़ें आपको याद रखनी है। इसकी कॉस्ट 190 करोड़ है और ये नॉर्थ इंडिया का फर्स्ट रिवर रेजुविनेशन प्रोजेक्ट है और इसे जो है प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी जी ने लॉन्च किया था फॉर्मली जम्मू से 2019 के अंदर। तो ये कंट्री का जो फर्स्ट हाईवे विलेज है वो भी इसके ऊपर कंस्ट्रक्ट किया जाएगा by National Highway Authority of India. Question number 43, according to a recent study, water vapour radiation over the Himalayas have been mainly responsible for the rise in temperature in the high altitude Himalayan region. It show the atmospheric radiative effect due to the precipitation water vapor. तो इसमें जो रेडियो एक्टिव फोर्सिंग या इफेक्ट होता है, it is a change in the energy flux in the atmosphere cause by the natural और एंथ्रोपोजेनिक फैक्टर्स ऑफ क्लाइमेट चेंज। तो इसको किसमें मेजर किया जाता है, आपको इसकी यूनिट बतानी है किसकी, रेडियो एक्टिव फोर्सिंग इफेक्ट की। ऑप्शंस हैं joules per metre square, watts per centimetre square, C watts per metre square, D option joules per second square and E none of the above, more than one of the above. So try to give your answer. सारी इंपॉर्टेंट चीजें ये क्वेश्चन के थ्रू हम आपको कवर करवा देते हैं। आंसर है इसका सी ऑप्शन, इसकी यूनिट है वॉट्स पर मीटर स्क्वायर। तो जो रेडियो एक्टिव फोर्सेज या रेडियो एक्टिव रेडिएशन इफेक्ट क्या होता है वो आपको याद रखना है। इसमें क्या होता है, चेंज होता है एनर्जी फ्लक्स में इन द एटमॉस्फेयर, किसके कारण, नेचुरल या anthropogenic factors of climate change की वजह से। तो इसको हम मेजर करते हैं वॉट्स पर मीटर में। तो ये एक साइंटिफिक कॉन्सेप्ट है जिसमें क्वांटिफाई किया जाता है, कंपेयर किया जाता है जो एक्सटर्नल ड्राइवर्स ऑफ चेंज है अर्थ की एनर्जी बैलेंस के अंदर। तो ये रिजल्ट किसमें करता है, ये importance of radio active effect जो है क्लाइमेट सेंसिटिव हिमालयन रीजन के अंदर उसको दर्शाता भी है। Question number 44, the seventh edition of India's International Science Festival 2021 organized by Ministry of Earth Sciences, Ministry of Science and Technology and Vigyan Bharati along with the government of Goa was held during 10 to 13 December 2021 in which state? Goa सरकार के साथ पृथ्वी विज्ञान मंत्रालय, विज्ञान एवं प्रौद्योगिकी मंत्रालय, विज्ञान भारती द्वारा आयोजित अंतर्राष्ट्रीय विज्ञान महोत्सव सातवां संस्करण 10 से 13 दिसंबर 2021 के दौरान किस राज्य में आयोजित किया है? ऑप्शंस हैं A Karnataka, B Goa, C Kerala, D Tamil Nadu and E none of the above, more than one of the above. So try to give your answer. अपना आंसर दीजिए। आंसर है इसका B option, Goa state. Question number 45, the Deep Ocean Mission, India's ambitious plan to explore and harness the deep oceanic resources and support the blue economy initiative of Government of India. Crores was approved by the Cabinet Committee on Economic Affairs on 16 June 2021 with the budget of which of the following? तो गहरे समुद्र के संसाधनों का पता लगाने और उनका दोहन करने और भारत सरकार की ब्लू इकोनॉमी पहल का समर्थन करने के लिए भारत की महत्वाकांक्षी योजना डीप ओशन मिशन को 16 जून 2021 को आर्थिक मामलों की कैबिनेट समिति द्वारा बजट के साथ अनुमोदित किया गया था। तो इसका बजट आपको बताना है। ऑप्शंस हैं A 4076 rupees, B 4078 rupees, C 4075 rupees, D 4077 rupees and E none of the above, more than one of the above. So try to give your answer. Answer दीजिए अपना कमेंट सेक्शन में। Answer is D option, rupee 4077 crore. तो 4077 करोड़ रुपया इसका बजट है, आपको याद रखना है ये भी। Question number 46, as per the agriculture sector budget 2022, International Year of Millets will be celebrated in which year? कृषि क्षेत्र के बजट 2022 के अनुसार अंतर्राष्ट्रीय बाजरा वर्ष किस वर्ष मनाया जाएगा? Options are A 2022, B 2023, C 2026, D 2027 and E none of the above, more than one of the above. So try to give your answer. अपना आंसर दीजिए सभी। आंसर है इसका बी ऑप्शन 2023। तो इंटरनेशनल ईयर ऑफ मिलेट्स को सेलिब्रेट किया जाएगा 2023 में। ये एग्रीकल्चर सेक्टर बजट 2022 में अनाउंसमेंट की गई है। Question number 47, Union Minister of Ports, Shipping and Waterways Shri Sarbananda Sonowal flagged off an inland water vessel MV Lal Bahadur Shastri starts from which of the following city? केंद्रीय बंदरगाह, नौवहन और जलमार्ग मंत्री श्री सर्बानंद सोनोवाल ने अंतर्देशीय जलमार्ग पोत एमवी लाल बहादुर शास्त्री को झंडी दिखाकर रवाना किया है। कौन सी सिटी और शहर से? ऑप्शंस है A Patna to Guwahati, B Kishanganj to Guwahati, C Sahibganj to Farakka, D Sirajganj to Dhubri and E none of the above, more than one of the above. So try to give your answer. अपना आंसर दीजिए सभी।
Answer is A option, Patna to Guwahati. तो ये वेसल है, इसकी जर्नी स्टार्ट होगी पटना से और ये 200 metric ton of food grain carry करेगा headed from Pandu in Guwahati तक। ये ट्रैवल करेगा via Bangladesh to reach its destination by March 2022। Question number 48, recently in news the South Col Glacier which is melting rapidly is among which of the following mountain ranges? हाल ही में खबरों में दक्षिण कर्नल ग्लेशियर जो तेजी से पिघल रहा है पर्वत श्रृंखलाओं में से कौन सा है? ऑप्शन है A Andes, B Alps, C Himalayas, D Alaska and E none of the above, more than one of the above. So try to give your answer. अपना आंसर कमेंट सेक्शन में बताइए सभी। आंसर है इसका C option, the Himalayas. Number 49, the water risk filter report release by which of the following? जल जोखिम फिल्टर रिपोर्ट कौन जारी की करता है? ऑप्शंस है A World Water Network, B UN Ocean, C UNEP and D World Wide Fund for Nature. E none of the above, more than one of the above. So try to give your answer. अपना आंसर दीजिए सभी। आंसर है D option, World Wide Fund for Nature. Question number 50, as per the UN report on Sustainable Development Goal 6 on clean water and sanitation for all by 2030, India achieved only 56.6% of the target by which year? 2030 तक सभी के लिए स्वच्छ पानी और स्वच्छता पर सतत विकास लक्ष्य 6 पर संयुक्त राष्ट्र की रिपोर्ट के अनुसार भारत ने किस वर्ष तक का लक्ष्य केवल 56.6% हासिल किया है? ऑप्शंस हैं A 2020, B 2019, C 2018, D 2021 and E none of the above, more than one of the above. So try to give your answer. अपना आंसर दीजिए सभी। आंसर है बी ऑप्शन 2019। तो इंडिया का जो वाटर रिसोर्सेज हैं, स्टेट वाटर रिसोर्सेज, ये सेंट्रल वाटर कमीशन सिस्टम इसकी स्टोरेज करता है और एफिशिएंट वाटर यूज़ किया जाता है सस्टेनेबल एग्रीकल्चर के लिए। तो इसकी रीअसेसमेंट की जाती है कि कितनी वाटर अवेलेबिलिटी है और कितने स्पेस इनपुट हैं। ये 2019 में किया गया था। तो इंडिया जो है इसकी रिपोर्ट के अकॉर्डिंगली ओनली 18% जो है एनुअल प्रेसिपिटेशन रिसीव करता है। तो जो यूएन रिपोर्ट है सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल 6 की, जिसमें क्लीन वाटर और सैनिटेशन इसका टारगेट है और ये 2030 तक का टारगेट है। तो इसे, इसमें इंडिया ने 56.6% का टारगेट अचीव कर लिया है। साथ आपको ये भी याद रखना है कि कंपोजिट वाटर मैनेजमेंट इंडेक्स कौन रिलीज करता है, तो इस ऑर्गेनाइजेशन का नाम याद रखना है नीति आयोग। नीति आयोग इसको रिलीज करता है। तो 2019 में नीति आयोग ने कंपोजिट वाटर मैनेजमेंट इंडेक्स के द्वारा ये रिलीज किया था कि 75% हाउस होल्ड है इंडिया के अंदर जिनको अभी भी ड्रिंकिंग वाटर एक्सेस नहीं हो पा रहा है, पीने का पानी नहीं मिल पा रहा है। तो इसके अकॉर्डिंगली इंडिया की रैंक आपको याद रखनी है वो कितनी है, 120 है अमंग 122 कंट्रीज के accordingly. Friends, this is all about today super test series 8 for the paper 1। तो ये सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसको आप अच्छे से सुन लीजिए और रिवाइज करते रहिएगा। और साथ ही साथ टेलीग्राम चैनल का जो डाटा हम प्रोवाइड करते हैं और इंस्टाग्राम पर उसको भी फॉलो करते रहना है आपको। ASPIRANTS DREAMCIVILSERVICES के नाम से प्रोवाइडेड है और लिंक जो है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में गिवन है। एस्पिरेंट्स, नेक्स्ट क्लास के लिए आपका जो होमवर्क है वो रिवीजन करना है, थ्योरी सारी सीरीज जो हमने प्रोवाइड कर दी है 1 टू 6 और साथ ही साथ सुपर टेस्ट सीरीज को भी रिवाइज करके आना है 1 टू 8। तो हम आपसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस ऐसे ही पुट करते रहेंगे, आप भी प्रैक्टिस करते रहिए, पूरी मेहनत करते रहिए हमारे साथ, तो आप इस एग्जाम को इजीली क्रैक कर सकते हैं। आप वरी मत कीजिएगा, जो भी करंट अफेयर्स है वो सब हम आपको यहाँ प्रोवाइड कर देंगे, इंपॉर्टेंट और ज़्यादा ही प्रोवाइड करेंगे, जितना एग्जाम के लिए ज़रूरी है उससे ज़्यादा ही हम आपको डाटा भी देंगे। तो आप इसको फॉलो करते रहिए और इस चैनल पर रिलाई करिए। ज़्यादा से ज़्यादा अपनी सपोर्ट इस चैनल के लिए बना, बना के रखिए और अपने फ्रेंड्स और ग्रुप्स तक इस चैनल को पहुंचाइए, सो that वो भी यहाँ से एडवांटेज ले सके, तो उनको भी फ़ायदा पहुँचे। अगर उनको अच्छी नॉलेज, राइट गाइडेंस मिल नहीं पा रही है तो उनके पास भी ये मटेरियल पहुँचना चाहिए। So thanks for watching this video. मिलते हैं न्यू वीडियोस के साथ जल्दी विद ASPIRANTS DREAMCIVILSERVICES। जय हिंद।